नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pathfinder पर। दोस्तों, चंद्रमा पे कई सारे देशों ने जाने का प्रयास किया है। इनफैक्ट कई सारे देश जो हैं वो चंद्रमा पे सॉफ्ट लैंडिंग भी सक्सेसफुली कैरी आउट कर चुके हैं, जिसमें कि अमेरिका आता है, चाइना भी आता है और फॉर्मर सोवियत यूनियन के द्वारा भी सॉफ्ट लैंडिंग को एग्जीक्यूट सक्सेसफुली किया गया है। लेकिन कोई भी देश आज दिन तक वो नहीं कर पाया जो कि ISRO के द्वारा प्रयास किया जा रहा है, और वो है चंद्रमा की जो south pole है, जो चंद्रमा का दक्षिणी ध्रुव है, वहां पर सॉफ्ट लैंडिंग का प्रयास आज तक कोई भी नहीं कर पाया है, आज तक कोई भी उसको सक्सेसफुली पूरा नहीं कर पाया है। इनफैक्ट मैं आपको बताना चाहूंगा कि आज सुबह की ही ये वाली खबर है जो कि सामने आई है कि Chandrayaan-3 के द्वारा बेसिकली अपनी जो लेटेस्ट इमेजेस हैं उसको शेयर किया गया है, जो कि इसके लैंडर कैमरा के द्वारा फोटोज ली गई थी, जो कि 70 किलोमीटर की ऊंचाई से ली गई थी मून की सतह से, और यहीं पर Chandrayaan-3 के द्वारा लैंडिंग का प्रयास है जो कि कल किया जाने वाला है। तो इसी south pole के बारे में चर्चा करेंगे कि आखिरकार कितना मुश्किल होता है south pole पे लैंड करना, क्यों इसको बहुत ही कठिन माना जाता है, क्यों ये कहा जा रहा है कि अगर ये लैंडिंग हो जाती है तो Chandrayaan-3 के द्वारा इतिहास रचा जाएगा। एंड ऑल्सो ये भी समझेंगे कि आखिरकार ISRO के द्वारा इतना कठिन काम क्यों किया जा रहा है, क्यों हम लोग south pole को लैंड करने पे इतनी ज्यादा कोशिश यहां पे कर रहे हैं। इन्हीं चीजों के बारे में डिस्कशन को करने वाले हैं। south pole में और जो मून की जो बाकी एरियाज हैं उनके बीच में क्या डिफरेंसेस हैं उनको भी समझने का प्रयास करेंगे। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले बताना चाहूंगा कि हमारे उड़ान बैच को अगर आपने चेकआउट नहीं किया है अभी चेकआउट कीजिए। ये शुरू होने वाला है 1 सितंबर से, आखिरी जीएस का बैच है जो कि शुरू होने वाला है और इसमें आखिरी डेट है एनरोलमेंट की थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त। इसमें एनरोल करने के लिए आपको पे करना होगा मात्र 8,420 रुपए। आपको इसमें जीएस की सभी क्लासेस, प्रीलिम्स और मेंस की टेस्ट सीरीज, सीसैट सभी चीजें अवेलेबल करवाई जाएंगी। आप चाहते हैं तो इसमें ऑप्शनल के साथ कंबाइन करके भी इसको ले सकते हैं 14,300 रुपए में, जिसमें आपको जीएस और ऑप्शनल का कॉम्बो भी अवेलेबल करवाया जाएगा। यदि आपने इसमें एनरोल नहीं किया है, एनरोल करना चाहते हैं दोस्तों, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और आप एनरोल करते समय मेरा जो कूपन कोड है ANIUPSC उसको इस्तेमाल करना बिल्कुल भी ना भूलें। इनफैक्ट pathfinder पास भी हमने आपके लिए लॉन्च किया है। ये एक नई पहल है जो कि pathfinder लेकर आया है। जो भी हम लोग नए नए इनिशिएटिव्स लेकर आएंगे आने वाले 2 साल के लिए, आप चाहते हैं तो उनमें जाकर के एनरोलमेंट कर पाएंगे टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट अगर आप एक बार pathfinder पास को एनरोल कर लेते हैं। इसको चेकआउट जरूर करिएगा, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। ऑल राइट, सबसे पहले हम लोग मून की जो दोनों साइड्स हैं उसको समझने का प्रयास करते हैं। ये जो आप सेंटर में देख पा रहे हैं ये दोस्तों हमारी धरती है और मून जो है वो धरती के इर्द गिर्द घूमने वाली धरती की एक लौती नेचुरल सैटेलाइट मानी जाती है। नाउ इंटरेस्टिंग चीज क्या है, अभी तक बहुत लोगों को लगता था कि मून जो है वो असल में स्थिर है, यानी कि मून जो है वो एक जगह पे रुका हुआ है, मून रोटेट नहीं करता है। लेकिन ऑन द कॉन्ट्ररी मून दोस्तों रोटेट भी करता है और मून के द्वारा रेवोल्यूशन भी करी जाती है। यानी कि अगर ये हमारा मून है तो ये रोटेट भी कर रहा है इस तरीके से और ये इस तरीके से रिवॉल्व भी कर रहा है धरती के इर्द गिर्द। लेकिन इसमें इंटरेस्टिंग चीज क्या है कि मून का जो रोटेशन का पीरियड है और जो मून का रेवोल्यूशन का पीरियड है ये असल में सेम होता है। ये वाला जो फिनोमिना है जिसको हम बोल रहे हैं कि दोनों रोटेशन और रेवोल्यूशन का पीरियड सेम है, इसको कहा जाता है सिंक्रोनस रोटेशन, जिसकी वजह से, जिसका परिणाम क्या होता है कि धरती पे अगर आप खड़े होते हैं तो आपको मून का केवल एक ही साइड विजिबल होता हुआ देखने को मिलता है, जिसको कि हम लोग popularly near side of the moon बोल देते हैं, बिकॉज जो दूसरे वाला साइड है वो हमेशा ही धरती के ऑपोजिट है। मतलब कि अगर मैं ये वाले साइड की बात करूं तो ये हमेशा ही धरती के ऑपोजिट रहेगा और ये कभी भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। इस वाली साइड को हम लोग far side of the moon बोल देते हैं। इस far side of the moon को क्योंकि हमने इसको कभी देखा नहीं, क्योंकि इसको बहुत ज्यादा एक्सप्लोर नहीं किया गया है, इसको कभी-कभार dark side of the moon भी कहा जाता है, जिसमें डार्क का मतलब, इसको डार्क का जो वर्ड है इसलिए इस्तेमाल किया गया है बिकॉज इसके बारे में ज्यादा जानकारी अवेलेबल नहीं है। आज से 50-60 साल पहले बहुत सारी जो स्पेस ऑर्गेनाइजेशंस थी सोवियत यूनियन की या फिर अमेरिका की, उनके द्वारा डार्क साइड की फोटोज को तो खींचा गया है, लेकिन धरती से इसको आप डायरेक्टली देख नहीं पाते। ना ही किसी ने इस डार्क साइड पे अभी तक लैंड करने का कभी प्रयास किया था। नाउ ये वाली जो डार्क साइड है ये बहुत ही ट्रिकी मानी जाती है। क्यों? बिकॉज ऑफ टू रीजंस। असल में जो मून की जो डार्क साइड या फिर फार साइड इसको कह लीजिए, ये दोस्तों बहुत ही रगड़ है, मतलब कि बहुत ही ऊबड़ खाबड़ देखने को मिलती है। यहां पर आपको ढेर सारे क्रेटर्स और ढेर सारे डीप ट्रेंचेस देखने को मिलते हैं। मतलब कि कल को अगर आप यहां पे कुछ लैंड करवाने का प्रयास करते भी हैं तो पॉसिबिलिटी हो सकती है कि आपका जो भी spacecraft है वो वहां पे जाकर के शायद क्रैश कर जाए अगर उसको सही सरफेस नहीं मिलता है उसको, बिकॉज वहां पर एक कंटिन्यूस फ्लैट सरफेस मिलना अपने आप में काफी बड़ी बात है। इसीलिए chandrayaan 3 के द्वारा बार-बार जो है फोटोज को लिया जा रहा है in order to make sure कि जो लैंडिंग है वो सही जगह पे करी जा सके। यही वाला साइट है जो कि India के chandrayaan 3 mission के द्वारा बेसिकली टारगेट किया जा रहा है। India space agency is attempting to land a spacecraft on the moon's south pole. एक ऐसा मिशन जो कि अगर हो जाता है पूरा, इसी के साथ भारत रच देगा वो इतिहास जो कि आज दिन तक कोई नहीं कर पाया है, बिकॉज हम लोग हमारा spacecraft south pole पे लैंड कर देंगे। अगला सवाल ये आता है कि ISRO आखिरकार lunar south pole पे जाना क्यों चाहता है? ये तो हमने जान लिया कि वहां पे जाना, वहां पे लैंड करना काफी मुश्किल है, लेकिन जाना क्यों चाहता है? इसके पीछे दो तीन बड़े-बड़े कारण हैं। देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि अभी तक जितने भी मिशंस हुए हैं जिनकी सॉफ्ट लैंडिंग भी हमें Moon पे देखने को मिली है, उसने केवल Moon का जो इक्वेटोरियल रीजन है ना उसी को एक्सप्लोर किया है, बिकॉज वहां पे जाना आसान था, वहां पे ऑपरेट करना आसान था। तो पहली चीज तो यह है कि हमें प्रूफ करना है कि हम लोग वहां पे जा सकते हैं। सेकंड एंड थर्ड कारण बेसिकली यहां पर इस चीज का आता है। देखिए, जो ये वाला इलाका है इसमें आपको ज्यादा सनलाइट देखने को नहीं मिलती है, जिसकी वजह से ऐसा वैज्ञानिकों का कहना है कि अगर आपको सनलाइट देखने को नहीं मिलती है तो उस केस में बेसिकली यहां पर आपको ज्यादा डिस्टर्बेंस देखने को नहीं मिली है, यानी कि सोलर सिस्टम का ये वो वाला एरिया है जहां पे क्योंकि ज्यादा सनलाइट नहीं मिली है तो ये जैसा था ऑलमोस्ट वैसा ही आपको आज भी देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से इसको स्टडी करना हमारे लिए बहुत रेलेवेंट बन जाता है in order to understand the evolution of the solar system. And उसके बाद कहा यह जाता है कि south pole में आपको वहां पे जो क्रेटर्स देखने को मिलते हैं वहां पर बर्फ देखने को मिलती है, which is trapped as ice in the permanently shadowed craters, जो कि आने वाले समय में वाटर रिसोर्सेज का बहुत ही बड़ा स्रोत हो सकता है। अगर दोस्तों वाटर रिसोर्सेज का वैसे तो ऑलरेडी कंफर्म हो चुका है, लेकिन अगर उसको प्रॉपरली एक्सप्लोर करके कंफर्म कर दिया जाता है तो उस केस में जो है लूनर इकोनॉमी, लूनर पूरा का पूरा जो इकोसिस्टम है वो वहां पे क्रिएट किया जा सकता है। इनफैक्ट वाटर रिसोर्सेज की जो कहानी है ये बड़ी इंटरेस्टिंग है। मैं यहां पर आपको बताना चाहूंगा कि शुरुआत में बहुत सारे साइंटिस्ट को ये लगा था कि शायद Moon पे पानी अवेलेबल नहीं है। इनफैक्ट जो, अ, Moon के, जो Moon के ऊपर नासा के द्वारा अपोलो मिशंस को भेजा गया था 1960s में, वहां पे जो अपोलो में हमने एक मैंड मिशन को भेजा गया था, तो उसमें जो, जो एस्ट्रोनॉट्स वापस आए थे धरती पर, जो वो सैंपल्स को लेकर आए थे दोस्तों, उन सैंपल्स को बाद में पता चला कि वो कंप्लीटली ड्राई हैं, उसमें कोई पानी नहीं है। लेकिन 2008 में यूएसए की जानी मानी ब्राउन यूनिवर्सिटी के रिसर्चर्स ने उन सैंपल्स को रिविजिट किया और उन्होंने पाया कि उन जो वो सैंपल्स थे उनके अंदर हाइड्रोजन देखने को मिली है, मतलब कि कुछ ना कुछ यहां पर शायद वाटर मॉलिक्यूल हो सकता था। ये वाला अपोलो मिशन था जो कि अमेरिका के द्वारा नाइनटीन सिक्सटी सेवेंटीज में कैरी आउट करे गए थे। उसके बाद इस चीज को कंफर्म भी किया गया 2009 में, जब नासा का ही एक इंस्ट्रूमेंट था जो कि भारत के चंद्रयान 1 वाले मिशन के ऊपर लगाया गया था, जिसने कि Moon की सतह के ऊपर पानी को डिटेक्ट किया था। इनफैक्ट उसके बाद नासा ने दो और मिशंस को भेजा जिसके थ्रू उसने कंफर्म कर लिया कि जी हाँ, डेफिनेटली हमें Moon के सरफेस के नीचे जो है आइस देखने को मिलेगी ही मिलेगी।
और इसीलिए उसी चीज को कंफर्म करने के लिए अब भारत वहां पर अपने मिशन को लैंड करवाने की कोशिश कर रहा है। दोस्तों, पानी का मिलना इतना ज्यादा सिग्निफिकेंट माना जाता है कि अगर वहां पर पानी सफिशिएंट क्वांटिटीज में मिल जाता है तो ये मान के चलिए it will be a source of drinking water for moon exploration and could also help cool the equipment. यानी कि उसके बाद आप ये सोचिए कि कितने सारे मिशंस हैं जो कि अलग-अलग देशों के द्वारा मून पे कैरी आउट करे जाएंगे और उसके बाद तो फिर आप हिसाब लगा लीजिए कि मून के ऊपर कॉलोनीज का बनना, जो पूरा लूनर इकोनॉमी की रेस है वो शुरू हो जाएगी, मून के ऊपर माइनिंग का होना, मिनरल्स वगैरह का होना, ये सब चीजें वहां पर आपको देखने को मिलने लग जाएंगी। इसीलिए because in order to unravel these mysteries of the moon's south pole, India के द्वारा इतना मुश्किल और इतना अहम कदम लिया जा रहा है। देखते हैं क्या होता है। कल इस टाइम तक हमें मालूम पड़ जाएगा कि एग्जैक्टली जो हमारा chandrayaan 3 है उसका जो लैंडिंग है वो कैसा रहा है। आपके सामने उसकी वीडियो भी लेकर आएंगे। बाकी आपकी इसको लेकर क्या राय है हमें डेफिनेटली बताएं कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले बताना चाहूंगा कि अगर आपने हमारे डेमो सेशंस को नहीं देखा है इनको जरूर देखिए और हमारी पर्सपेक्टिव सीरीज को चेकआउट करना बिल्कुल ना भूलें, इससे आपको काफी हेल्प मिल सकती है। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.